इस वीडियो में हम रेशियो के कुछ क्वेश्चंस करेंगे, मॉडरेट लेवल के क्वेश्चन है, तो शुरू करते हैं। An amount of 735 was divided between A, B, C. If each of them receive 25 less, 25 less, their share would have been in the ratio 1 ratio 3 ratio 2. The money received by A is. तो क्वेश्चन है, क्वेश्चन ये वाला तो सिंपल है कि देखो सम हमको दे रखा है, सम हमको दे रखा है 735, 735 सम दे रखा है, लेकिन सारे के सारे लोग यानी कि तीन के तीन लोग पच्चीस कम, पच्चीस रुपये कम पाते हैं। तो पच्चीस रुपये कम खाएंगे, पा, पाएंगे तो कितना, टोटल कितना कम हो जाएगा ये अमाउंट, 735 माइनस पिझहत्तर, पच्चीस तिया पिझहत्तर होता है, तो पिझहत्तर इसमें से हम माइनस करेंगे तो पाँच में से पाँच गया जीरो, तेरह में से सात गया सात, आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह यानी कि छः, और ये छः आ गया, छः सौ साठ सम आ गया। अब इस 660 में रेशियो दे रखा है A is to B is to C का one ratio three ratio two, तो यानी कि तीन दो पाँच, इस छः की वैल्यू हमको दे रखी है 660, तो वन की वैल्यू कितनी हो जाएगी, वन की वैल्यू हो जाएगी 110। ठीक है, तो हमको निकालना है मनी रिसीव्ड बाई सी, तो सी के कितने हो जाएगा 220, ये 2 से मल्टीप्लाई करेंगे 110 का तो 220 आ जाएगा। लेकिन ये 220 तब है जब 25 कम इसने पाया है, तो 25 ज़्यादा जब पाएगा यानी कि एक्चुअल में जितना पाएगा तो इसमें 25 हम जोड़ेंगे तो 245 हमारा क्या आ जाएगा, आंसर आ जाएगा। तो 245 इस क्वेश्चन का आंसर होगा। तो ये क्वेश्चन थोड़ा सा ट्रिकी था, थोड़ा सा समझने वाला क्वेश्चन था। तो इस वीडियो में जितने भी क्वेश्चन आने वाले हैं सारे के सारे समझने वाले क्वेश्चन हैं। An amount of 2430 is divided among ABC such that if their share be reduced by, अब इसमें क्या दे रखा है देखो, उस इस पिछले क्वेश्चन में तो एक ही अमाउंट था तो हमने इजीली कर लिया था, लेकिन इसमें क्या है ए, ए जो है पाँच रुपये कम और बी दस रुपये कम, सी पंद्रह रुपये कम, the remainder shall be in the ratio, ऐसे करके दे रखा है। तो देखो रिमाइंडर हम रेशियो से चलेंगे, रिमाइंडर का हमको रेशियो दे रखा है three is to four is to five. तो सपोज हमने मान लिया कि वो अमाउंट थ्री एक्स है, इसकी अमाउंट हो जाएगी फोर एक्स, इसकी हो जाएगी फाइव एक्स। तो थ्री एक्स में अगर मैं तीन पाँच रुपये जोड़ूंगा, थ्री एक्स प्लस फाइव, पाँच रुपये कम मिले थे इसको पाँच रुपये मैंने बढ़ा दिए, ठीक है। Four x plus ten, four x को टेन रुपये कम मिले थे तो बढ़ा दिए मैंने, पंद्रह सॉरी पाँच एक्स प्लस पंद्रह, यानी कि पंद्रह प्लस पाँच एक्स भी लिख सकते हैं। तो इस सब का सम हमको दे रखा है टू फोर थ्री ज़ीरो। तो इसको हम करेंगे तीन चार और चार तीन सात हो जाता है, सात पाँच बारह, तो बारह x equal to two four three zero minus, देखो इसको करते हैं पंद्रह और ये पंद्रह तीस माइनस कर देना पड़ेगा इसमें से, तो एक्स इक्वल टू आ गया two four zero zero upon twelve, upon twelve यानी कि बारह दूनी चौबीस यानी कि दो सौ आ गया। हमको निकालना है बी का शेयर, यानी कि हमको फोर एक्स निकालना है, तो फोर एक्स कितना आ जाएगा, फोर एक्स आ जाएगा आठ सौ। ये तो आठ सौ आया, लेकिन इसको कम मिला था, कितने रुपए कम मिले थे, दस रुपये कम मिले थे, तो आठ सौ में दस जोड़ देंगे, आठ सौ दस हमारा क्या आ जाएगा, आंसर आ जाएगा। तो आठ सौ दस इस क्वेश्चन का आंसर होगा। देखो इस काफ़ी इंपॉर्टेंट ट्रिकी क्वेश्चन थे दोनों के दोनों जो क्वेश्चन अभी हमने बनाए हैं। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। Gold is nineteen times as heavy as water. तो गोल्ड और वाटर का जो रेशियो दे रखा है, गोल्ड और वाटर का हमको रेशियो दे रखा है, gold is nineteen time heavier than water, ठीक है। उसके बाद हमको दे रखा है copper is nine times, copper, copper is nine times as heavy as water, ठीक है, वाटर से ही नाइन टाइम्स हैवी है। तो गोल्ड और वाटर का रेशियो क्या आ जाएगा, सॉरी गोल्ड और कॉपर का रेशियो क्या आ जाएगा, नाइनटीन इस टू नाइन आएगा नहीं आएगा, देखो करके देख लेते हैं। यहाँ पर लिखते हैं गोल्ड, यहाँ पर लिखते हैं वाटर, यहाँ पर लिख लेते हैं कॉपर। तो गोल्ड जो है नाइनटीन इस टू वन है और ये वन रहेगा, कॉपर है वन इस टू नाइन। तो इसको हम अगर यहाँ वन लिखेंगे, यहाँ वन लिखेंगे तो आ जाएगा nineteen is to one is to nine. तो nineteen is to nine ratio आ जाएगा गोल्ड और कॉपर का, नाइनटीन इस टू नाइन हमारे पास रेशियो आ गया। As heavy as in what ratio should these be mix to get fifteen times as heavy as water. तो fifteen times as heavy as water यानी कि फिफ्टीन रहेगा वो। तो इसमें एलिगेशन से इस क्वेश्चन को बनाएंगे, नाइनटीन यहाँ पर लिखेंगे, नाइन यहाँ पर लिखेंगे और फिफ्टीन हमको बनाना है, फिफ्टीन हमको यहाँ पर बनाना है। तो इसको माइनस करा जाता है, उन्नीस में से पंद्रह माइनस किया तो चार आ जाएगा और नौ छः पंद्रह यानी कि छः आ जाएगा, तो दो तिया छः और दो दूनी चार, तो थ्री इस टू टू हमारा क्या आ गया, आंसर आ गया। तो इसको एलिगेशन से बनाना था, तो एलिगेशन समझ में नहीं आएगा तो यहाँ बोर्ड में मैं बताऊंगा, बोर्ड में अगर नहीं समझना होगा तो यहाँ बोर्ड में मैं समझा दूंगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। Fifteen litre of mixture contain twenty percent of alcohol. देखो फिफ्टीन लीटर क्या है हमको दे रखी है क्वांटिटी, उसमें से बीस लीटर, बीस परसेंट क्या है अल्कोहल है। बीस परसेंट का मतलब कितना हो जाएगा, टेन परसेंट क्या हो गया वन पॉइंट फाइव, तो बीस परसेंट कितना हो गया थ्री, यानी कि थ्री लीटर उसमें क्या है अल्कोहल है।
अल्कोहल उसमें थ्री लीटर है तो बचा कितना? बारह। तो बारह लीटर उसमें क्या है? वाटर है, ये हमको दे रखा है, ठीक है। If three litre of water be mixed with it, अब तीन लीटर इसमें क्या मिला देता है? वो वाटर मिला लेता है, तो ये हो जाएगा बारह और तीन पंद्रह हो जाएगा, पंद्रह हो जाएगा, ठीक है। और ये तो तीन ही रहेगा, ये तो जितना था उतना ही का उतना ही रहेगा, ठीक है, तीन ही रहेगा। तो हमको निकालना है the percentage of alcohol in the mixture would be. अब अब कितना उसमें अल्कोहल रहेगा, तो अल्कोहल कितना है? तीन है, तीन। टोटल अमाउंट कितनी है उसकी? अट्ठारह, पंद्रह और तीन कितना होता है? अट्ठारह गुणा सौ हमको करना पड़ेगा। तो तीन से इसको काटेंगे, तीन छक अट्ठारह होता है, और दो से काटेंगे तो पचास बट्टे तीन आ जाएगा, जो कि हो जाएगा सोलह अड़चालीस, यानी कि सिक्सटीन टू बाई थ्री। पचास बाई थ्री की वैल्यू भी याद होनी चाहिए, सिक्सटीन टू बाई थ्री होती है, सिक्सटीन टू बाई थ्री, सोलह तीन अड़चालीस उनचास पचास बाई थ्री होती है इसकी वैल्यू। तो इस तरीके से इस क्वेश्चन को बनाना था। लास्ट क्वेश्चन है इस वीडियो का, पिचासी litre of mixture contain milk and water. तो मिल्क और वाटर का रेशियो दे रखा है, मिल्क और वाटर का दे रेशियो दे रखा है और अमाउंट भी बता रखी है सत्ताईस बाई सेवन, ठीक है। सत्ताईस और सात इसमें जोड़ेंगे तो ये हो जाएगा चौंतीस, इस चौंतीस की वैल्यू हमको दे रखी है पिचासी, तो वन की वैल्यू कितनी हो जाएगी? पिचासी बाई चौंतीस, पिचासी बाई चौंतीस, सत्रह से काट लेते हैं इसको, सत्रह पंचे पिचासी होता है, सत्रह दूनी चौंतीस, फाइव बाई टू आ गई वन की वैल्यू, ठीक हो गया। आगे बढ़ते हैं, how much more water is to be added to get new mixture three is to one. तो ये थ्री इज टू वन होना चाहिए, कितना इसमें वाटर मिलाया जाए। तो देखो मैंने ऐसे क्वेश्चन पहले भी बनाए हैं, उसमें हम क्या करते हैं, अगर <coughs> सॉरी अगर वाटर उसमें ऐड किया जा रहा है तो उसमें मिल्क की क्वांटिटी तो उतनी ही रहेगी, तो इसको सत्ताईस बनाएंगे। सत्ताईस बनाने के लिए इसको पूरे को नौ से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा सत्ताईस और ये हो जाएगा नौ। अब देखो यहाँ पर डिफरेंस कितने का आ गया, दो का आ गया। तो दो का वैल्यू हमको निकालनी है। हमको पता है एक की वैल्यू पाँच बट्टे दो है, अभी हमने निकाली थी, तो दो की वैल्यू क्या हो जाएगी, five by two into two, two से टू कैंसिल हो जाएगा, फाइव लीटर हमारा क्या आ जाएगा, आंसर आ जाएगा। तो फाइव लीटर इस क्वेश्चन का आंसर होगा। तो ये हमने पांच क्वेश्चन और बनाए, बीस तक पहुंच गए हैं, पचास क्वेश्चन है मॉडरेट लेवल के। तो अभी आने वाले वीडियो में और हम क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। तो इस वीडियो में इतना ही।